धन धन सत गुरू तेरा ही आसरा। नमस्कार, आप देख रहे हैं News24 Lite. फिलहाल हरियाणा की सबसे हॉट और शॉर्ट यही खबर आ रही है कि गुरमीत राम रहीम को 21 दिन की पैरोल मिल चुकी है। इसी के साथ एक बड़ा सवाल भी पैदा होता है कि कि इशारे पर यह पैरोल मिली, कौन सी पार्टी इसका फायदा उठाने वाली है, क्योंकि भारत के अंदर पांच राज्यों के चुनाव होने वाले हैं। हम और आप दोनों जानते हैं हरियाणा के अंदर भी इस तरह फायदा राजनीतिक पार्टियों ने जो डेरा डेरा है उसके नाम से उठाया था। और एक बड़ा सवाल अपने आप में बन जाता है कि ये पूरा मामला किसकी तरफ इशारा कर रहा है। जनता सोचे और समझे और बताए। और आपको एक जो इस पूरे कांड के ऊपर प्रकाश डाल देते हैं, जो डेरा प्रमुख है गुरमीत राम रहीम, उनको क्यों गिरफ्तार किया गया था? दो साध्वियों के साथ बलात्कार और एक पत्रकार रामचंद्र छत्रपति की हत्या के मामले में सीबीआई ने उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी। और एक सवाल और साथ में निकल के आ रहा है कि बाबा जी को छिपा करके डेरे के अंदर ले जाया जा रहा है, क्यों छिपाया जा रहा है? क्या आप इस पूरी प्रक्रिया से समझ रहे हो? आप कमेंट करके बताएं। और उसी के साथ आपको बता देते हैं कि वह जो राज्य हैं उसके अंदर महीने नहीं बचे बचे चुनाव के लिए, कुछ दिन बचे हैं। और ये किस और इशारा कर रहा है, आपको समझदार होंगे। इसी के साथ विराम देते हैं। जय हिंद।